वीजा नेम्स प्रिजेंट्स कौन बनेगा मेयर शो में एक बार फिर आपका बहुत-बहुत स्वागत है और हम आज आप पहुचे हैं वाड नमर छे में वाड नमर छे में आज हम गूमेंगे इस वक्त हमारे साथ वाड नमर छे के जो पार्शाद है दरमपाल जाटा वो कौन बनेगा मेयर शो की ये रिक्षे की जो सवारी है हमारी उसमें सवार है इनके साथ इनके इलाके में गूमेंगे इनके वाड में गूमेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि इस पूरे के पूरे वाड के अंदर कितने रुपे की लागत का काम अभी तक ये करा चुके हैं कौन- साथ जो साधरान सभा थी साधरान सभा दो दिन तक कंटीनू चली उस दोरान इन्होंने एक मसला भी उठाया और उस मसले के दोरान जब मामला उठाया गया तो साधरान सभा की कितनी इंपोटेंस होती है वो मैं आपको बताता हूं साधरान सभा में मामला इन्हों ने उठाया और उठाने के देर शाम होते होते उस मामले पर अधिकारियों ने कारवा शुरू कर दी काम करना शुरू कर दिया यानि कि साधरान सभा इतनी माइने रखती है कारिकरम को शुरू कर लेंगे उससे पहले वाया अपने कारवा को कौन बने का मेर मेयर्शो के जो इलक्षे की हमारी सब्सक्राइब कि इसको चालू रखी और गुम हें इनका इलाके के अंदर सबसे पहले जाटता वस्वाइस भाफ पने पार्षट से आप रूबरू हो रहे हैं और पार्षट की जनता की सीधी वाड की जानकारी आप तक जाएगी और इसको वरतमान में पूरे छेतर की जनता अजमिर की जनता देख रही है सतता होगी जनता मुल्याकन करेगी सतता नहीं होगी तो घूम पिर के बाद कैनल तक वापिस आजाएगी तो मेरा निवेदन ये कि मेरा जो वाड नमबर छे है पार्षट धरमपाल जाटव जब मैं इस चितर में पार्षट बना था उस समय से इस वाड के अंदर अनेक समस्या को देख करके मेरे को भी लग रहाता कि समस्याओं का निराकन कैसे हो पाएगा परंतु धहरिये पूर्वक मेरे वाड में छे भाग है छे भागों को मैंने छे भागों में बांट करके वाड को और एक-एक भाग से काम चालू किया सबसे गरीब बस्ति है लुहार बस्ति बं कोड़ा है जो उस पर केस चल दा है जिसको अखाड़े के नाम से जानते हैं केवल उस पर काम नहीं हुआ बाकी पूरे छेत्र में गरीब बस्ति में पूरा काम हो चुका है फिर भाग दो के अंदर कुछ नालियां ऐसी थी कि जो की बार-बार बारी वहिवानों से तूटती थी तो मैंने सोचा कि यह बार-बार तूटती है बार-बार सरकार का पैसा खर्च होता है उसके अंदर जो भी टेंडर हुआ उस टेंडर से मैंने बीम डलवा करके नालिया बनवाई जिसमें घाटी की नाली भी है और मेरे इसमें एटलस इसकुल वाली गली है वो बनी तो बीम डला हुआ है आज पास साल से अभी तक उसका एक पौना भी नहीं चूट पाया इसी तरह जहां अब अभी चल रहे हैं यह मैं रोड है मैं रोड के जो दाई तरब का हिस्सा है यह सब मेरा वाड़ छे के अंदर आता है इस वाड़ को भी मैंने करम से लिया इस वाड़ यहां पानी भेता था और इतना पानी भड़ता था कि जंता परिसान होती थी और खड़ा पड़ जाता था और नाली बार बार टूपती थी मैंने मेर साहब से कह करके आगरे किया मेर साहब ने मेरी बात को माना और सुना उन्होंने मेरों को भर पूर बजट दिया और दर्मपाल का वास्तम में ये काम बड़ा सॉलिड है इस नसिया रोड पर जो अपन चलने हैं पारसत बनने के बाद सबसे पहले नसिया रोड को मैंने बनवाया था और यहां पर चंपालाल जी महराज ने इसका उद्गाटन किया था तो उन्होंने कहा था सब बहुत दिनों ब बराबर चल रही है यदि किसी ने नलका कनक्षन लिया होगा तो जरूर खड़ा हो गया होगा उसको भरवा करके पुने दुरस्त कराया और अभी हम आगरा गेट की तरफ जा रहे हैं आगरा गेट से जो बाहती की तरफ घूमता रास्ता ये बीच का छेत्र भी मेरा है सारे व्यवपारियों से कभी भी आगे पीछे जानकारी लोगे तो सारी मतला समस्याओं का समाधान चाह सपाई का काम ले लो चाह निर्मान का काम ले लो अभी देखो मेरे व्यवपारियों को सपाई करमचारी अभी भी नाले में गुसे हो हैं यहां की इस्तिती ये सारे व्यव बन गया तक उसमें तूबीलर वाले गिड़ने लगे थे व्यवपारी ने अभी व्यवपारी गवाएं उन्होंने मेरो को दो दिन पहले का दर्मपाल ये खड़ा हो गया इसको बरुआ हो मैंने का कल बरुआ दूँगा तो कल की तारीक में खड़ा बर गया तो ब्यवपारी ने उस सुबह आज रोक करके मेरो को धन्यवाद दिया इस बाट के भी व्यवपारी गवाएं कि उन्हों धन्यवाद दिया उसके पहला पीछे का जो लाटे सोनी जी कि नशिया वाला नाला इसकी सपाई महीने में एक वार सपाई रहती है ताकि यह फेल नहीं हो रुके नह नालों का बरावर में ध्यान रखता हूं इसके पश्चाथ गंज वाला जो छेत्रे में वह बताया कि लुहर बस्की को बीच में टोकूंगा यह जो इलाका है यह चाहिद आपी के उसमें आता है यह वाला जो इलाका है यहां पर ट्राफिक की बहुत बड़ी समस्या रहती है और मुझे लगता है कि यहां के जो व्यापारी हैं आपके वो बहुत ज़्यादा परिशान इस चीज से भी रहते हैं आप आर्चाद हैं यह नजदीक के आपका पुरा वाड है यह एक बड़ी समस्या है इस पर भी कभी क्या शिकायत है आपको मिली यहां पर एक गनेश जी का मंदिर है और प्रिसित मंदिर है तो जब भी बुदवार आता है बुदवार के तिन हम लगता है बुदवार से आगे पीछे को विश्या यहां ऐसी समस्या नहीं होती पर तुबदवार को जरूर समस्या आती है ट्रैफिक वाले इस चीज़ का ध्यान रखने लगे हैं, कि यहां पर जाम नहीं लगे फिर भी यो बेपारियों की समस्या बेपारी सिकात भी करते हैं पंतु कुछ बेपारी ये भी कहता है कि दरमपाल जी यदि वन बेउ हो गया तो हमारे बेपार का क्या होगा केई बार उनसे चर्चा हुई उन्होंने का भाईया चलने ते जैसा चलना है या तो हमारे वेपार टूटेगा और या एक समस्या लोगी दूसरी खड़ी हो जाएगी तो वेपारियों का ताल मेल से ये काम बराबर चलना है इसलिए थोड़ी समस्या होती है कुछ हमारे छित् तो उनको चोड़ा करने की कोई गुंजास है नहीं और यदि इसको वनवे कराते हैं तो वेपारी दुखी वनवे नहीं कराते हैं थोड़ी बहुत जंता दुखी इसलिए उस हिसाब से ये काम बराबर चल रहा है तो ताल मेल से गाड़ी चल रही है अच्छा मुझे एक ची जागत का आपके इलाके में अभी तक आप काम करा पाएं और कॉन-कॉन सी मत से आपने अभी तक काम करा हैं चार-सार साल हो के अदिआ यह आपने बहुत बढ़ी आ प्रसंद किया और सबसे बड़ा लाब पारसद बनने के बाद मेरे को ये मिला विकास कारे लेकिए जनता को भी जो लाब हुआ वो मैं गिनाना चाहता हूँ यहां पर MP भारतिन्ता पार्टी का है घ Wertइन्ता पार्टी का है युई का बोड अपने एडा जी थेए बीजेपी के हैं और बोड जो फो है निगम का वु वब्लब्वान में बीजेपी का है तो चार मदों का जो लाब मेरे को मिला मैं परन्तु में पी डबलुडी से सेवा निम्रत था शीनेर डाप में से रिटार हुआ हूं तो मेरे को सारी जानकारे थी बजट कैसे लाया जाता है कैसे खर्च किया जाता है और समस्या का समाधान क्या होता है जो काम एक बार मेरे बाड में हो गया वह 15-20 साल तक शड़क नाली नहीं तूटी तो इसलिए वह भी लाब मिला क्योंकि चालू काम कराया नहीं इस्ताई काम हुआ तो वह भी लाब मिला अब इसमें MP का फंड, MLA का फंड, UIT का फंड और अपने इसका नगर नेंगम का पैसा इन चारों अधिकारियों ने चाहे हमारे आदर्निये देवनानी अधिर यह हूँ चाहे हमारे महापोर जी हो बताब भर पोर पैसा दिया जब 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 मैंने पत्न जखा समश्या के लिए मैंने दस अरूपे मांगे तो उनहों ने पांच बार पह जारूब दिये विस लाग मांगे तो पर प्रिगती ये है कि मेरे वाड य righteous उन्द जनता ये कहेगी पहली बार चित्र के अंदर ऐसा काम हुआ है और एक एतियासी और काम हुआता यहां पर एक चिल्ला है चिल्ले पर अलग जो मुस्लिम भाई थे उनके मन में धारना थी कि बाजप्पा के पारसद काम नहीं करते हैं कभी चिल्ले पर जाओगे तो साल में दो बार बुला करके मेरा सम्मान करते हैं उनकी परंप्रा है और वो यह कहते हैं पहली भार हमने पारसद देखा है जो हमारे यहां लाइट है और सड़क नाली वहां भी कभी आप जा कर देखेंगे तो आपको पता लगे गा बहुत बढ़िशा जेगे कर दी गई है वह भी सब स्ट्राजा है और द मेरे छेत्र में में पानी की समच्या है और था कुछ गल गहीं उन्छोटी तो उनोंने मेरे आग्रे को माना उनोंने कितना बज़त लगेगा मैंने का सब यह तो मैंने उनको जल्दाइ वागवालों को पीएच्डी वागवायों का उन्होंने सर्वे किया और तो भरपूरप मेश यह वागे न HERE पूछेंगे तक वास्ताम पानी की समस्या नहीं तो इतना तरस्तेतै पानी के लिए क्योंकि पाईपलान गली थी या 2 इंची की थी मैंने चार इंची की पाईब लाइं चार चार-चार-पांच और बाबुगार छेत्र में तो एक-एक गली में लाइन डिलवा ताकि उनको दो फुट पाई भी लगाए और उनके घर में पानी आ जाए तो ऐसी जो समस्या का समाधन हुआ है उनको भी लगता है कि वास्त में दर्मिपाल ने काम किया है तो यदि काम की तुल्ला की जाये तो अपने काम से मैं तो संतुष्ट हूं यह तो बात सही है लाके में सफ़ाई करमचारी जो है क्या नियमित आते आने कामचोरी करते हैं और पानी की समस्या आप आप से जdefense सब दूर हुग गई क्या उपर पानी के समस्या बिल्कूल सब दूर हो गई और अपने गटर बाथरूम दोती है फिर भी पानी बचता है तो गटर में इडाल देती है उता宝नले हो गाडिया दोनों समय आती है और फॉर करमचारी लगे हुए है बाबुगाड के अंदर miare sagi kom Pastor एक नि ermी कर एक निश्य तिस्तान तेयकर siara Нам Change garant byन TV को अभड़े और पुछ लैकर कि वहां रख देते हैं पुरिओं में भर के और कुछ ही कच्रा और आना है या इतने बोरे और आने तब तक खड़ा रहता है तब तक वो सब सब के सब नहीं आ जाए और सारे सपाई करमचारी नियमित आते हैं और मेरे वाड के तो मैं सच बता हूं आपको करमचारियों से ब्रेक के बाद आपको और जो इन्होंने काम किये हैं उसके बारे में अफ़कत कराएंगे ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है कौन मनेगा मेजर शो में और ये तस्वीर में दिखाता हूँ आपको वाड नमर 6 में ही आता है दरंपल जाटव यहां से वाड के पारशद है ये आनसागर जील का वो इलाका है जहां पर कभी लोग बहुत जादा डूपते थे यहां पर जगे नहीं थी लोग यहां पर इसी जील के अंदर नहाया करते थे लेकिन अब इस जगे को आप देख लीजिए यहां का पूरी जो रूप रेखा है पूरा जो इलाका है वो पूरी तरीके से बदल गया यह सब यह तस्वीर कैसे बदली आपने यह तस्वीर आईसा बदली साथ जब बहुत पहले से इस में जायरा हैं इसनान करने तो प्रषाब को भी चिंता थी मेरे आने के बाद मेरे को भी ऐसा लगा कि मेरे वाड में वेक्ति दूब के मरते हैं तो हमने ये विसे अपने देवनानी मंतरी जी को मेर साहब को इन सब के उसमें भी महां तक बात पहुंचाई लिखित में भी दिया तो जब एक प्रोजेक्ट आया इसमें मोदी जी को हमें जरूर धन्यवाद देंगे उन्होंने क्या स्मार्शिति के नाम पर और अनेक योजनाओं के नाम पर जो पैसा दिया अमरत योजनाड जो पैसा दिया उस पैसे का लाव मतलब निगम ने और यहां की जनता ने भरपूर उठाया आज चारो तरफ इसकी रेलिंग लगी हुई है रेलिंग के माद्धम से कोई जान पूज गई कूदना चाहे और जिसको मरना है वो ही मरेगा दोके से हैं कोई नह बढ़ सकता दूसरा इसके चारो तरफ जो चौपाटी बनी है पहले गंद की का धेर हुआ करता था आज चेतर पर सुबह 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 महिला पुरुस बच्चे भूमने आते हैं इसके चारो तरफ और बड़ा आनंद लेते हैं और कभी बरसात होती जब तो उनको और ही ज चनता भी इस काम को सरानी करती है बहुत धन्यवाद देती है बाजपा को अच्छा हमको मालूम पड़ा की दौलत बाग जो है जिसकी अजमेर शहर कभी नहीं भूल सकता और उस दौलत बाग को जहां पर अजमेर में पलने वाले पैदा होने वाले हर बच्चा मेरे साफ से और आज दौलत बाग के काया पलट गई है ये भी आपी के वाड़ में आता है जी हां ये दौलत बाग से जानने वाली जगे ये सुबा सुद्यान है सुबा सुद्यान में पहले जो गंदगी हुआ करती थी और बारिस होती थी इसमें पानी भर जाता था घास भी खतम हो ज उसमें समस्यां भी खत्म ही हैं नए पड़ पेड़ भी खुब लगे हैं और सुबह जाते हैं जो माली उसमें पानी का छिड़काव करता तो बड़ा आनंद आता है और हर वर्क कवे कि यहां पर वहार से जारीन आते हैं वह भी इसको देख करके जाते हैं इस पर टिकट लगा उस टिकट का पैसा भी से हर्स वो देते हैं और बड़ा आनंद लेकर कि यहां से जाते हैं तो यह एतियासिक जगे है कि वास्तम में यह भी निगम को चाहे मोदी जी को चाहे बाजब पासरकार को मैं धन्यवाद देता हूं कि मेरे कारकाल में हुआ आपका वाड का हिस्सा है तो आपकी जनता भी कुछ हो गई कि हमारे वाड पासर ने ऐसा काम कर दिया हाँ पब्लिक तो इस बात से खुछ है और अब यह अपन जिस रोड पर चलने हैं जिस रोड से भी बड़ा परिशान क्योंकि हमारा भी जफ्तर है मुझे भी इसी रोड से रात में गुजनना पड़ता है यहां की बड़ी पीडा थी मैं देखता हूं यहां परड़ा ट्राफिक होता और यह सड़क थी यह सड़क बहुत तूटी भी रही बहुत लंबे हरसे तक तूटी भी रही यहां की जाम की आहलात कभी बदलेंगे क्या अभी आप इस चोड़ी हो गई और बढ़िया बन गई और सारे व्यवपारी इतने खुस हैं इनसे खड़े हो करके आप पूछोगे किसी से यह कहेंगे एत्यासिक काम हुआ है जो किसी कलपना नहीं कर सकते था आए दिन पाइपलाइन का टूटना आए दिन सड़क का टूटना मैं कहतों 50 सा सब्सक्राइब करें जिदे कि जिन्दगी मैं अब जब से 47 के बाद पहली बार ये काम हुआ इस तरह का पहली बार आपने भी देखी देखा होगे रास्ता जैसे आप कह रहे हैं और अब इस रास्ते पर कैमराइब को पता लगया कोश्टम मैं सेंतालिस के बाद पहली बार काम हुआ है इतना बढ़िया काम हुआ है एक फुट हाइटेस रोड की इस पर कितने ही बड़ा टेक तो चला जाया कितने बड़ा ज़िकर कर रहे हैं क्योंकि आपने एक बात का जिकर किया आप कुद पीएजडी डिपार्टमेंट से रेटायर इस बात में सतता है और जनता इस बात की गवाया है अभी एक बस्ती आएगी अभी जिसमें अपने उसको मीट वाली गली केते हैं उस मीट वाली गली में चलोगे आप तो वहां कभी पैदल का रास्ता नहीं था उनसे मिला हुआ वेपारियों से मैंने उस नाले में दोनों तरफ लोए के मीम डाल करके नाला बनाया आज फोर वीला थिली वीलर वहां से निकलते हैं और उस चेत्र के अंदर वहां कैई वेक्तिये से उन्हों का दर्मपाल जी यह सड़के आज तक बनी और बार बार टूपती हैं तो महां पर एक घंशाम जी करके हमारे मित्र हैं उन इतना बढ़िया था क्योंकि ठेकेदार को पता है कि हैं तगारी गिनी जाती है उसको भी अतराज नहीं था उसने कहा वाओ जी मैं तो एक तगारी फाल तू डालो चिंता मत करो फिर भी हमारे गंशाम जी और हमारे उस वेपारियों ने वहां बैट करके तगारी गिनी और वाज उसकाम को देखो गे तैना सांदर काम रख बराबर ट्राइए करी बराबर उसने का काम किया ओंशिंद्र काजश Sir Hari को जाइन किये बिना को जो काम चाहते थे वो पूरा कर तो पब्लिक यह कहेगी कि वास्तम में धर्मपाल जी जो काम होता है उसको जनता के हवाले छोड़ देते हैं और ठेकेदार को कहता हूं भाई जनता को यह चलना है जनता को रहना है इसलिए इन के अनुकूल काम होगा और कहीं से समस्या भी आती है तो मैं मैंनों दिवारों प होते हैं अभी भी किसी का फॉन आ जाए तो मैं उसके फार्म पर यहां बैटा बैटा साइन कर सकता हूं वहला इस बात में भी जनता खुछ है कि यह विशेष्टा है यह सारे चेत्र में इतनी पब्लिक बैठी है आप देखोगे करोगे तो लगे का वास्तम मैं यहीं से नि भैन बच्चे से लेकर कर ते का प्रतेक नागिरिक से जाकर पूछ तक हो कि पारिशत को जानते हूं सब कहेंगे आँ साप जानते हैं आपको कम मिलता कैसे मिलता जैसे मिलता है जिस फ milligrams करते पार्शत कहता है बोलो कह ओ और वो कहता है मेhara till जा जातों आदображ हो मैं आद अध बाद कर चुके हैं जिसमें से तीन वार्ड पारशद ऐसे रहे जो बहुत सहज अपने वार्ड में उपलब्द नहीं हो पाते हैं और आज हमने दरम पर जाटव जी को फोन किया, मुश्किल से 15 मिनट पहले ही हमने इनको जानकारी दी कि आज हम आपके बार्ड में आ रहे हैं, कौन बनेगा मेजर शू की सवारी लेकर तो इन्होंने तुरंद प्रभाव से यह कह दिया, हमारा मानना रहता है कि कभी भी हम दो घंटे, तीन घंटे पहले किसी भी पार्षद को सूचना नहीं देते हैं क्यूंकि कारेकरम प्रायोजित ना हो जाए, कारेकरम में सच्चा ही दिखाई दिनी चाहिए और इसलिए हम पार्षदों को आदा घंटा या पंदा मिनिट पहले ही जानकारी देते हैं यहां फिर हो कहेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद यहां के लोगों से आपको रूबरू कराएं मेडर के बाद एक बार फिर आपका सवागत है कौन बनेगा मेश शो में और इस वक्त वाड़ नमबर 6 में जहां टेंपो लगते हैं यह जो रास्ता हैसी ददिटिक यहां पर यहांसे तमाम जाएरीन यहां से गुजरते हैं और यह जो यहां पर लोग हैं आप इसाड़े-चार साल का इनका कारेकाल कैसा रहा क्या आपको लगता है कि आपके वाड में आपके लाके में और कौन-कौन से काम ने चाहिए हो ऐसी संबाबना जो होने चाहिए थे कारेब तो होई चुके हैं थोड़े बहुत है बाकी जो भी उनके लिए दिखी रहे हैं और बागी के तो बढ़िया आजमी है हमेज़ा तत पर काम के लिए तयार रहे हैं इनके बाड में होती है न देख लो सपाई देख रहे हैं अच्छा यह बताइए कि आप टेंपो वाले हैं आपकी गाड़ियां यहां खड़ी होती है कभी ऐसा हुआ कि पुलीस वालों ना आक इस पर बेटें वहां आजाओ आपके पहले पुराने पार्शेते उनको तो घर डूंड़ों पहले अच्छा पर डूंड़ा हो गए बाज मारा सील ही घर रखी है यह तो खाई भी होंगे रोड़ पर चलते गाड़ी को बेटे बेटे कर देते इस पर सील लगारी है यह लो भाई हो गया जान दाओं तुद्धे की सकल पर देखे जाओं कारेकाल टीक है कारेकाल बढ़िया चलता है एक अमेटकर नगर नई शड़क के नाम से जो मैंने निर्मान किया शेंतालिस के बाद पहली बार हुआ इन सब से पूछ सकते हो और बाट पर तक जाती है पैदल चल लेगी है अमारे घर तक आज कर गाड़ी जाती है कोई जमाने में सिद्धिया आती हम पैदल जाने नहीं सब्सक्राइब जराब निस तंकोच के साथ टिकेट देमें बिलकुल देमें चलिया मुझे बाद और बताईए आपके बाड में कोई तो एक समस्या ऐसी मुझे बताईए जो हो की जो अभी तक पूरी नहीं हो पाई और होनी चाहिए कुछ है ऐसा बर्चों से चलती हा रही अच्छा 360 डिग्री वाला होना चाहिए वह होना चाहिए यहां के लोग अपनी बातों को रख रहे हैं यहां फिर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे और कौन बनेगा मेर शो की जो इरिक्षे की हमारी सवारी है इस कारवा को आगर लिके चलेंगे चिकन सूपर एक्सप्रेक्स नियर यादव कॉंपलेक्स वेशाली नगर अजमीर सब्सक्राइब के लिए सबसे बड़िया पार्शाद आप मान के चल रहे हैं इनको व्यापारी की उससे नहीं लेकिन सब्सक्राइब के लिए पार्शाद एक नमबर है और तुरंट कोई भी काम पढ़ता है इनका तुरंट पहुंच जाते हैं बिल्कुल राच को या सुबह मोर्निक अंदर नाइट में इनको जब भी कोल करोगे आप तुरंट बलावाजिर हो जाते हैं तुरंट अच्छे आ सब्सक्राइब करें और यह कि यहां रुकेंगे फिर से एक चोटे चेवरेक के लिए और ब्रेक के बाद आपको और सुनाते हैं कि दरंपाल जाटव ने एक क्या खास काम अभी सादरन सभा में किया है मोबाइल रिपेरिंग और एक्सेसरीज की दुनिया में तीजी से उभरता नाम MD Mobile, Station Road, Ajmeer, Contact 811-44-82312 Chicken Super Express, Delicious Chicken on your door Order on Zomato and Swiggy and get 50% discount Chicken Super Express, नियर यादव कॉंपलेक्स, वेशाली नगर, Ajmeer तो आगे हो कि अपने आभी लोगों के पाद चले जाते हैं, यह आपका काम है तो मुझे बता दो, तो वह ऐसा काम जो आपके वार्ड में लगता हो, रह गया हो, इनको करना चाहिए, आगे, जो आज तक 70 सालों में नहीं नहीं हुआ, सबसे पहले उमिद होती है, आज जाक सब्सक्राइब में रखते हैं, आप पोन करो तो सीधा उसके घर बहुच जाते हैं, पता सीलका लगानी है, ऐसे आदमीं के लिए तो कुछ कहने की कोई बात ही नहीं है, अब ही बढ़ी है, चार दिन पहले रेटें बढ़ गई है, अच्छा, कारवा हम आगे बढ़ाते हैं और इस गली में ले लिजे बाई साब, इस गली में लेके चलिए हमको, अच्छा, मुझे एक बाभ बताईए, साधरान सवा का जो किस्सा है, जिसका हम इंतजार कर रहे हैं, क्या हुआ था साधरान सवा में, कि आपको एक अधिकारी की किलास लेनी पड़ गई, शिकायत करन करने कोई टेंडर डाला, उसने काम करने से मने कर दिया, तो अधिकारीयों की तो लापरवारी के इतनी रही कि यदि उसने मने कर दिया, तो री टेंडर दो महीने बाद हो जाने चीए थे, वो इस बात को आगे टालते रहे, और टालते टालते इनों उस काम को टेंडर नहीं करें और टेंडर नहीं करें तो आठ महीने हो गए और इधर कारेकाल कम था तो मैंने कहा बैद दूसर दुवारा बजट देने की तैयारी कर रही है निगम और अभी तक मेरा पुराना बजट नहीं काम में लिया गया उदिन साधर अड़ सावा थी मैंने दो तिन पत्र दिये सब्य॥्समें मैंने पत्त दीये मेरसावने मार्क किया वो गया बोगया हाए और से मार्क कया और यहांतर आप देदेर में ॉर आपका जो काम है इन से मिल लेना तो अधिकारियों ने जैसी साधान सभा वही खतम मेरे को का कि भाई जो भी काम है हमें बता देना और तुमारे टेंडर ये लगे और ठेकेदार को बुला के का भी या काम चालू करो यह तो यह आई बाइट और ले लेना अब यह तो यह जो रोड रास्ते बन लेना नाला यहां पर खुला नाला था जिसमें गंदगी रहती थी और आये दिन वेक्ति गिरते भी थे और पैदल चलने में भी समस्या होती थी इसमें लोई का बीम डाल करके इस नाले को पक्का कराया गया और जो आप कह रहे तेना के जंता तगारी गिनती है वो भी यही है दरमपाली आपने होगा हम कराएंगे मैंने का कराओ काम नहीं हो तो बताना जंताने मुड़ी लगा के तगारी गिनी थी वैसे अने दूसरी के भी नहीं है पर तो यहां भी यहां की पॉब्लिक ने काम कराया और कितना सॉलिड काम है आज तक और अभी तक पास साल हो शाम होते होते आपका वाड का काम भी हो गया साधरान सभाएं वैसे तो प्रावधाने साड़ दिन में कराने का आपको लगता है कि हर साड़ दिन के हर साड़ दिन बाद में साधरान सभा होनी चाहिए जबाब देता होनी चाहिए यह बात आपने बहुत बढ़िया कही कि व तो ना तो किसी का काम रुकेगा ना अधिकारी को कोई समस्या आएगी और ना पारसद को समस्या आएगी क्योंकि जब बैठके आधान प्रतान हो जाता है जैसे मेरे मेरे का मेरा आठ साल तक टेंडर नहीं हुआ यदि साधान सवा दो मेहने बाद होती तो जै भी काम हो गया होता मेरा परनतु ऐसी परिष्टियाकि के आठ महीने नहीं हो पाया और जैसी साधान सवा होई तो तुन्त काम हो गया तो मेरा आगरेक सरकार से भी और निगम से भी कि दो महीने बाद प्रते एक दो महीने में तीन महीने में साधन सवा होती रहेगी तो जन हित के लिए साधन सवा बहुत बढ़िया है क्योंकि जनता का जो काम पार्चत के कहने से नहीं होता है साधन सवा में कहने से तुरंत जनत का का काम हो जाता है तो हमें तो पब्लिक जनता ने चुना है और जनता के लिए हम काम कर रहे हैं जनित में काम करने के लिए साधन सभा बहुत आवशक है यहां पे कुछ और जो लोग होंगे उनसे हम बातचीत कर लेते हैं लेकिन आपको वह तस्वीर हम दिखाएता हूं जिस लेकिन अब यह जगे बिल्कुल ठीक हो चुकी है यहां रुकेंगे फिर एक छोटे से ब्रेक के लिए और कारेकरम को अंतिर चरण की और लेकर चलेंगे ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है कौन बनेगा मेर शो में वाड नमर छे में हम मौझूद हैं पारशद हैं दरंपाल जाटाव अच्छा मुझे बताईए जानते इनको दरंपाल जाटाव जी यह पारशद हमारे हैं कारेकाल समस्या बता थे इन्हों मजा इनोने नाला इन्हों नाला जो नाला समस्या दूरावि साखरेकाम का मईंड बड़िया हूआ था वह वहाट ही बढ़िया बहुत इव उनको टिकेट दोबारा देते हैं बिल्कुल और जरूर जीतेंगे जरूर जीतेंगे तो पाच्पा के जो शेहर अध्यक्ष उनको जरूर देखना चाहिए कि इस तरीके से कौन बनेगा मेर शो में जिटनता है वो दुबारा से कौन-कौन से पारशद है जिनको दुबारा से इपने वार्ड में तयार कर रही है. कहे रही है कि उनको दूबारा से उमिधवार बनाए जाए और गौन कौन से एसे पारड़्टि है क्यों उमिधवार नहीं बनाए जाए आके कौन बनेगा मेरशो का जो कारवा है उसको लेकर चलते हैं और अब अंती चरण में पहुच चुका है हमारे कारिक्रम और बहुत जल्दी हम आपके वाड के अंदर भी आने वाले हैं आपके वाड में जो समस्या हैं उनको जानने आने वाले हैं आपके वाड़ पार्षत ने क्या काम किया है उनकी जिम्मेदारी हो जवाब देए तैक करने वाले हैं यहां रुकेंगे एक बार फिर एक छोटे से ब्रेक के लिए आपके ब्रेक के बाद बहुत-बहुत स्वागत है जो कारवा है वो आगे बढ़ जाना है और अगरी अगरी कारिकरम को अंतिम दौर में लेकर चल रहे हैं अच्छा मुझे यह बताईए आपके वाड में आप कह रहे हैं बहुत विकास के काम हो गए हैं और अब मुझे एक जवाल का जवाब चाहिए मैंने बहुत सारे पार्शदों सभी यह बात पूछी है क्योंकि कई लाके ऐसे हैं अजमेर में वाड के जो एडिये के अधिकार चेत्र में आते हैं आपको लगता है कि वाड के पार्शदों को एडिये से भी पंड मिलना चाहिए और एडिये की क पार्श्टी बनते हैं अधिये में एक्ष्टी तो ज्यादे लाव होगा नगल, निगम और एडिये दोनों परियावाची सम्दें दोनों का काम लाइड का, सपाई का, निर्मान का. सलित में लगता है Пराश्टमी बहुत मिल करना हको निर्मान एडिये भी करता है तो निगम भी करता है तो कोई काम ऐसा नहीं है जिसको एडिये करता हो निगम नहीं करता हो निगम करता हो एडिये नहीं करता हो तो दोनों को मिलकर के पार्शद और जनता को साथ लेकर के काम करेंगे तो अजमेर का तो क्या देश का विकास हो ग और इस बार अगस में चुनाव होंगे मेयर दुबारा धर्मिंदर घरलो तो आप बन नहीं पाएंगे क्योंकि ऐसी महिला का रिजर्वेशन हो गया है आपकी पार्टी में से कौन-कौन से लोग हैं जो दावेदारी करने वाले भारतिय जन्ता पार्टी में कोई दावेदारी न करता है न दावेदारी होती है भारतिय जन्ता पार्टी एक बहुत बड़ा परीवार है वह बैठ करके सोचता है जो उनको अचित लगता है उसको वे मैंधान में लाते हैं और देखते हैं कुन जन्यित का काम कर सकता हूण ज्विक्ति हए यdefense को लाते हैं तो इस मैं यह कहना कि दावदारी कौन करेगा दावदारी से हमारे अब मिलतितिया पाट्टी को भी लेना देना नहीं है वो तो समय पर समय आएगा कहेंगे भाई क्या नाम जी दर्मपाल जी यह फारम बढ़ना है और आज तक ऐसे ही हुआ जब मेरी स्रीमती सरोज जाटव प्रारम में घर की एक महिला थी खाली दस्मी पास थी तो जब पारसद के लिए बड़े पदादिकारी जो बड़े करें लुडे टीन में बैटिसमीन लाइं करने बार नम का नाम तये हो और जैपुर से आया और सबस complOT ना पादेगा और जनताकार कार करताओं को इतना से उगरा कि पहली बार मेम ने चुनास लड़ा बड़ी आसानी में मेर जीतने के तो पार्टी ने अपने आपी ते करके और आकर के साम को आए कि सरोजी को बेजना है सरोज जाटम को और मेर बनाना है मैंने का आश्चरी की बात है ना कोई चर्चा ना लेना दन आये पतादिकारी और मैडम को अपनी तो कार में ले गए और जा करके सपत गहन करा दिया रात क पांच छह बजे साम को सब आपकरा दिया मैडम भी आश्च्रिय में हमें पता ही नहीं ता यह मेर बनाएंगे मैडम तो ऐसी पार्टी जिसमें दावेदारी का कोई परिवार की प्रश्ट भूमी राजनितिक रही है और मैं भी सुरुई से ुं एक IPSS इंacz ज astrology से चैनल सरुए लाजनितिक रही है परन्तु ये नहीं था कि हम जनता की किर्पा से या पार्राटि की के उपर कम तो यह तो जनता और पारटी को धन्यवाद देता बाकि प्रश्ट भूमित राजनी की जलिए अब चलते चलते एक आगरी सवाल कौन बनेगा मेयर शोज एंप्टीटीवी इंडिया इस वक्त अजमेर के तमाम साथ वाड़ों में जा रहा है लोगों से जान रहा है वाड़ पार्शत से जान रहा है यह कारिक्रम आपको कैसा ल अपने हिसाब से रख रहा है आप जनता से अपने हिसाब से मला उसकी जानकारी ले रहे हैं तो जनता के और पार्शत के बीच की जो सारी कलपना रचना या प्रिक्रिया है वो इसके माद्धम से आप तक पहुंच रही है और निश्चित रूप से आपने मेरे वाड़ में जहां जहां भी अपना ये प्रोग्राम जनता से पूछा सायद एक भी वेक्ति आपको नगेटिव नहीं मिला होगा तो जिस वाड़ के अंदर आपको एक भी नगेटिव नहीं मिला तो तो यह तो मान करके चलो कि जो सच्चाईयों सामने आती है और ले और लोगों का प्र पर आ गई है अच्छा बाओ जी आपका नाम क्या है अरिस मली मुझे बताइए कौन है यह आपने धरम पार साथ पार्शाद आपके कैसा इनका कारेकाल बुड़ मॉनी आरा बिल्कुल ऐसी है अपने बाप से भी जादा इनको पूछता हुआ है वह उसकी नाम मुझा रोज आपके सामने की बात है मैं कहता हूं मेरे वाड में ये स्थिति है कि यदि साम का बोजन हम घर पे नहीं बनाया ना तो 365 दी जनता के घर में बोजन मिल सकता है मेरे कभी मेरे साथ चलना पब्लिक साम को कि बजब खाना खाओ यही खड़े कि इतनी बार आगरे करते हैं खाना लोगतंत्र के यही खूबसूरती है कि जनता अगर नेताओं को इस तरीके से पसंद करती रहे प्रेम करती रहे तो मुझे लगता है कि लोगतंत्र और खूबसूरत बनता रहेगा कौन मैनेगा मेयर शो आपके वाड में भी आने वाला है आपसे भी जानने वाले हैं कि आकिर आपके वाड में कौन कौन सी समस्या हैं और जो वाड पाठ्षत ने वादे किये थे उन वादों को क्या वाड पाठ्षत ने पूरा किया या नहीं किया आपके वाड पाठ्षत क तो साथ में लेकि आएंगे उसकी जवाब देए और जिम्मेदारी तये करेंगा इतजार किजिए आपके बाद में भी बहुत जल्द पहुचने वाले आज के लिए कि वली तना ही अगर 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 अगर